हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम class 12th के केमिस्ट्री का लॉन्ग क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे कॉपर के मुख्य अयस्कों के नाम लिखें तथा काॅपर पैराइट से कॉपर का निष्कर्षण कैसे किया जाता है। बहुत ही आसानी से हम लोग सीखेंगे दोस्तों। इस वीडियो को आप एक से दो बार भी देख लेते हैं अच्छे से तो आपको पूर्णतः याद हो जाएगा ये क्वेश्चंस और बोर्ड एग्जाम में आप आसानी से लिख पाएंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे सर्वप्रथम हमसे क्या पूछा गया है कि कॉपर के मुख्य अयस्कों के नाम लिखें। तो कॉपर के मुख्य अयस्क के निम्नलिखित होते हैं और पहला है काॅपर पैराइट, ये जरूर याद रखिएगा इसका सूत्र C U F E S two copper pyrite का सूत्र होता है। Malachite C U C O three और C U O H whole twice, ठीक। और क्यूप्राइट क्या होता है सी यू टू ओ और कॉपर ग्लांस का होता है सी यू टू एस। तो हमसे क्या पूछा गया है प्रश्न में कि तथा काॅपर पैराइट से कॉपर का निष्कर्षण कैसे किया जाता है, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे काॅपर पैराइट से कॉपर का निष्कर्षण। तो सर्वप्रथम हम लोग लिखेंगे कि इसका निष्कर्षण यानी कॉपर का निष्कर्षण निम्नलिखित प्रक्रम द्वारा C U F E S two से किया जाता है, ठीक। ये काॅपर पैराइट है का सूत्र होता है। पहला में देखेंगे कि अयस्क का सांद्रण, आप भी जैसे जैसे यहाँ पे लिखा गया है वैसे वैसे आप भी एक कॉपी पर उतारते चलिएगा और इसे प्रैक्टिस करते चलिएगा, आपको पूर्णतः याद हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे सर्वप्रथम लिखेंगे काॅपर पैराइट अयस्क को महीन पाउडर बनाया जाता है। सर्वप्रथम काॅपर पैराइट जो होता है उसे महीन बनाया जाता है और इसे फेन उत्प्लावन विधि से कॉपर का सांद्रता बढ़ाया जाता है। और फेन उत्प्लावन विधि जो होता है इसे कॉपर की सांद्रता बढ़ाया जाता है, सीयू की सांद्रता बढ़ाया जाता है। पर और दूसरे में देखेंगे कि भर्जन यानी कि रोस्टिंग में क्या होता है कि सांद्र अयस्क को सिलिका के साथ मिश्रित कर हवा में बहुत तेजी से परिवर्तनशील भट्टी में गर्म किया जाता है, ठीक। और भर्जित अयस्क को ब्लास्ट भट्टी में डाला जाता है और इसमें निम्नलिखित अभिक्रियाएं होती है। क्या होती है, जो हमें सांद्र अयस्क प्राप्त हुआ था उसको सिलिका के साथ मिश्रित कर हवा में बहुत तेजी से परिवर्तनशील भट्टी में गर्म किया जाता है, ठीक। अब भर्जित अयस्क को ब्लास्ट भट्टी में डाला जाता है। जब डाला जाता है तो इसमें निम्नलिखित अभिक्रियाएं होती है। यहाँ पे अभिक्रिया को जरूर याद रखें क्योंकि बोर्ड एग्जाम में क्या होता है अभिक्रिया से ही नंबर मिलता है। अगर ये, ये वाला नहीं लिखते हैं ए बी, अगर अभिक्रिया भी लिखते हैं तो आपको पूर्णतः अंक मिल जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे जो अभिक्रिया में यहाँ पे दिया गया है वही तो यहाँ पे लिखा गया है, तो आप भी लिखने का प्रयास करेंगे कि copper oxide C U two O ferrous sulphide यानी कि एफ ई एस से अभिक्रिया कर क्यूप्रस सल्फाइड का निर्माण करता है। तो यहाँ पे एफ ई और ओ यहाँ पे अभिक्रिया करेगा और सी यू टू एस ये एक जगह अभिक्रिया करके जाएगा। तो यहाँ पे अभिक्रिया हो गया है दोस्तों। यहाँ पे देखेंगे कि एफ ई और सी यू टू एस जो कि क्यूप्रस सल्फाइड बनाते हैं। यहाँ पे ए का तो काम हो गया और आते हैं बी में। तो इसमें ज़्यादा आयरन सल्फाइड ऑक्सीकृत होकर फेरस ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं। जो यहाँ पे ज़्यादा फेरस सल्फाइड है यानी कि एफ ई एस जो कि ऑक्सीकृत होकर फेरस ऑक्साइड बनाता है, एफ ई ओ हमें प्राप्त होता है। और एस ओ टू जो क्या होता है, ये तो गैस होता है, ये ऊपर की तरह उड़ जाएगा। तो यहाँ पे आसान, यहाँ पे संतुलित कर दिया गया है, या भी संतुलित कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक। संतुलित भी नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं है। तो या ये सी में चलते हैं। तो सी में क्या होता है कि ferrous sulphide, sorry ferrous oxide क्या होता है, एफ ई ओ सिलिका के साथ जुड़कर फेरस सिलिकेट बनाते हैं। और इस अभिक्रिया में, इस अभिक्रिया से ज़्यादातर लोहा स्लेग के रूप में बाहर निकलता है, यानी कि जो ज़्यादातर लोहा हमें प्राप्त हुआ था वो स्लेग के रूप में बाहर निकल जाता है। तो वहीं फेरस ऑक्साइड सिलिका के साथ जुड़कर सिलिकेट बनाते हैं और इस अभिक्रिया में ज़्यादातर लोहा स्लेग के रूप में बाहर निकल जाता है। एफ ई ओ और एस आई ओ टू जब अभिक्रिया करेगा तो F E S I O three slag के रूप में बाहर निकल जाते हैं। फिर इसका काम हो गया दोस्तों। और यहाँ पे क्या होता है कि भट्टी के निचले सतह पर क्यूप्रस सल्फाइड और अल्प मात्रा में आयरन सल्फाइड प्राप्त होता है, जिसे कॉपर मेट भी कहते हैं। तो यहाँ पे जो निचले हिस्से में क्या होता है कि भट्टी के निचले सतह पर क्यूप्रस सल्फाइड और अल्प मात्रा में आयरन सल्फाइड हमें प्राप्त होता है, एफ ई एस हमें प्राप्त होता है, जिसे कॉपर मेट भी कहते हैं। और लास्ट में यहाँ पे देखेंगे, ये इतना लिख देते हैं तो आपका पाँच नंबर तैयार हो गया दोस्तों। इतना ही आपको लिखना था। तो बेसमीकरण में क्या होता है, बेसमीकरण में कि मेट को बेसमर कन्वर्टर में डाला जाता है, यानी कि जो बेस हमें प्राप्त हुआ था, यानी कि मेट हमें जो प्राप्त हुआ था उसे बेसमर कन्वर्टर में डाला जाता है और इसमें सिलिका यानी सिलिका को मेट के साथ मिलाकर, जो सिलिका हमें प्राप्त होता है उसको मेट में मिलाकर डाला जाता है। और क्यूप्रस सल्फाइड गर्म हवा में ऑक्सीकृत होकर क्यूप्रस ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, ठीक। और क्यूप्रस सल्फाइड क्यूप्रस ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कर मुक्त कॉपर का कॉपर धातु प्राप्त कर देता है, यानी कि इससे आपका पाँच नंबर तैयार हो गया। यानी कि यहाँ पे अभिक्रिया देखेंगे क्यूप्रस सल्फाइड और ऑक्सीकृत होकर यानी कि ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके सी यू टू ओ और एस ओ टू का निर्माण करता है, जो कि एस ओ टू गैस है तो ये बाहर की तरह अभिक्रिया करेगा। और फिर सी यू टू एस फिर सी सी यू टू ओ से अभिक्रिया करेगा तो यहाँ पे सिक्स सी यू प्राप्त हो, हो जाएगा और एस ओ टू जो कि है यह बाहर निकल जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग कॉपर का बेस निष्कर्षण देख चुके हैं। इतना अगर आप अच्छे से बोर्ड एग्जाम में लिखते हैं तो आपका पाँच अंक रेडी हो गया दोस्तों। बहुत ही आसानी से यहाँ पे लिखा गया है ताकि आपको ए टू जेड समझ में आ जाए। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीदें के साथ। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.